Rakhi के बंधन को निभाना भैया मेरे, rakhi के बंधन को निभाना भैया मेरे, rakhi बहन को ना भुलाना।
रक्षाबंधन पर बहनें भाई को rakhi बांधती हैं और आज एक खास rakhi एक खास भाई के लिए बहनों ने तैयार की है। मैं इस समय सेक्टर 40 के हनुमंत धाम मंदिर में हूं और इस मंदिर में आज एक खास rakhi है। आप सोच रहे होंगे रक्षाबंधन है तो मंदिर में क्या, तो हनुमंत धाम ये मंदिर है सेक्टर 40 में, जहां पर हनुमान जी का मंदिर है और इस मंदिर में आज जो rakhi है वो आपको दिखाएंगे कि क्यों खास है, किन्होंने वो rakhi बनाई, किस तरह से वो rakhi बनी है और कितने बड़ी वो rakhi है। तो आइए हम आपको ले चलते हैं खास जगह पर। और यहाँ पर जो आप तस्वीर देख रहे हैं ये है हनुमान जी के लिए बनाई गई सवा ग्यारह फीट लंबी rakhi. और ये यहाँ पर जो सुंदरकांड महिला सभा है उन्होंने ये हनुमान जी के लिए सवा ग्यारह फीट लंबी जो है एक अलग तरीके की rakhi, जिसमें प्यार है, जिसमें श्रद्धा है, जिसमें भाव है, जिसमें भक्ति है, वो इन्होंने तैयार की है। और आप देख सकते हैं जो महिला सभा की सभी सदस्य हैं वो यहाँ पर rakhi को सजा रही हैं। और इस rakhi को बनाने का आइडिया कैसे आया, किस तरीके से rakhi तैयार की गई, तमाम आपको बातचीत भी करेंगे, सुनाएंगे भी। नीना तिवारी जी जो प्रधान हैं, नीना जी, आपने जो इतनी लंबी rakhi कब सोचा कि ये बनानी है?
जय श्री राम। रक्षाबंधन की सभी देशवासियों को बहुत बहुत बधाई हो, विशेषकर बहनों को बहुत बहुत बधाई हो। जी हनुमान धाम हनुमान जी का बहुत विशाल चंडीगढ़ में मंदिर है, ट्राई सिटी में। तो इस मंदिर की सारी कमेटी महिलाएं हैं, विशेषकर महिलाएं। तो महिलाओं के मन में कोई ना कोई एक नया आइडिया क्रिएट होता रहता है। जैसे अब बड़े हनुमान जी तो सोचा क्यों ना एक जैसे अपने भाई के लिए मार्केट से rakhi लेकर आते, बहुत सुंदर चूज करके rakhi लेकर आते हैं। तो इसमें हमने सोचा कि हमारे देखो महावीर, ये तो घर के भाई भाई तो है ही है, ये महावीर है, ये जगत के भाई हैं, पूरी दुनिया के भाई हैं हनुमान जी। तो इसके लिए एक सुंदर सी rakhi बनाई जाए। हमने जब दस बारह साल पहले rakhi जब बनाई थी, पाँच फुट की बनाई थी।
अच्छा, पहले आप बना चुके हैं?
पहले हमने पाँच फुट की बनाई थी, तो उसके बाद हमने धीरे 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 देखा कि जब ऊपर जाती है ना rakhi तो पाँच फुट की rakhi तो बिल्कुल छोटी सी लगती है, क्योंकि हमारे हनुमान जी बहुत बड़े हैं। फिर उसको धीरे धीरे हमने साढ़े सात फुट किया, अब हमने ग्यारह फुट कर दिया।
11 फुट। तो अब इसको कितना, कितना समय लगा आपको बनाने में?
साढ़े ग्यारह। हाँ, इसको हमने पूरे पंद्रह दिनों में हमने इसको थर्मोकोल है, थर्मोकोल के ऊपर हमने इसे गत्ता लगाया।
और ये इको फ्रेंडली है।
हाँ, इको फ्रेंडली, इको फ्रेंडली पूरा कागज है, देखे आपका कलर्ड कागज आप देख रहे हो, गोटा है, किनारी है और इसमें पूरा मतलब नग वगैरह लगे हुए हैं, जो सारा बहुत सुंदर तरीके से हमने इसमें एक अ, बाकी चीजों के अलावा एक भाव बहुत सुंदर जो, जो हमारे मन में वो इसमें हमने मतलब भगवान जी को समर्पित किए हैं। बहुत श्रद्धा और भाव और प्रेम से हमने इस rakhi को बनाया है। और पंद्रह दिन से हम सारी बहनें सुबह आती थी, अपना लंच लेकर आती थी, दोपहर को लंच करके शाम को चार पाँच बजे हम जहाँ से जाते थे और खूब बढ़िया तरीके से प्यार से एक एक चीज को हमने भजन कीर्तन करते हुए ये हमने जो rakhi तैयार की है।
15 दिन से तैयारी चल रही थी आप? बिल्कुल, बहुत ही सुंदर। देखिए 15 दिन से इस rakhi की तैयारी चल रही थी और सवा ग्यारह फीट लंबी, पहले 5 फिर 7, बढ़ते बढ़ते अब देखिए जिस तरह से कहा गया कि हनुमान जी सर्वत्र जो व्यापक रूप है, तो rakhi का भी जो आकार है बढ़ रहा है और भक्ति हुए गाते हुए, अ, तैयार की गई है rakhi। और अभी ये, अ, जो है rakhi का जो गाना है वो भी नीना जी अपनी, अ, महिला सदस्यों के साथ गाएँगी अभी। और लेकिन आप rakhi देखिए कि इको फ्रेंडली ये rakhi है, तो इको फ्रेंडली जो rakhi है वो बनाई गई है, गोटा लगाया गया है, थर्मोकोल है और चुन चुन कर जो कलर हैं वो लगाए गए हैं। और भक्ति भाव जय श्री राम के साथ जो है हनुमान जी के लिए, जो पूरे, अ, भक्तों के लिए एक भाई का, अ, स्वरूप हैं, एक आदर्श हैं। तो आपके सामने श्रद्धा और भक्ति जब होती है तो इस तरह की चीज क्रिएट होती है। तो आप गाना भी आज मुझे लगता है कुछ, अ, जो rakhi का है वो आप सुनाएँगी।
भैया मेरे rakhi के बंधन को निभाना, भैया मेरे rakhi के बंधन को निभाना, भैया मेरे rakhi बहन को ना भुलाना, भैया मेरे छोटी बहन को ना भुलाना, भैया मेरे rakhi के बंधन को निभाना, भैया मेरे rakhi के बंधन को निभाना, भैया मेरे छोटी बहन को ना भुलाना, भैया मेरे अपनी छोटी बहन को ना भुलाना, भैया मेरे rakhi के बंधन को निभाना।
तो आप देख सकते।